हेलो गाइस, कैसे आप सब लोग? I hope आप सब अच्छी होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में हम करने वाले Nokia C twenty plus की unboxing, साथ ही मैं आपको इसके सारे स्पेसिफिकेशन बताने वाला हूँ। दोस्तों ये आपको मार्केट में क्या प्राइस पॉइंट पे देखने को मिलता है, आपने इसको लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, ये सब कुछ मैं आपको ये वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो वीडियो में एंड तक बने रहिए और चैनल पे कभी पहली बार आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए फटाफट वीडियो शुरू करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले बॉक्स के ऊपर आपको Nokia C twenty लिखा हुआ देखने को मिलता है। पीछे के साइड आपको इसके फीचर्स लिखे हुए देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों कर लेते हैं बॉक्स को ओपन। दोस्तों बॉक्स को ओपन करते ही सबसे पहले आपको स्मार्टफोन देखने को मिलता है। दोस्तों इसको रख देते हैं साइड में। इसके बाद इसमें का ये निकालते हैं। इसके ऊपर आपको सबसे पहले सिम इजेक्टर टूल देखने को मिलता है। इसके बाद दोस्तों इसमें आपको एक ट्रांसपेरेंट केस देखने को मिलता है। ये आपको नॉर्मल क्वालिटी का ट्रांसपेरेंट केस मिलता है। इसके बाद दोस्तों इसके अंदर आपको कुछ डॉक्यूमेंटेशन और वारंटी कार्ड देखने को मिलता है। इसके बाद दोस्तों इसके अंदर ये यू एस बी केबल देखने को मिलती है। इसके बाद ये टेन what का फास्ट एडेप्टर देखने को मिलता है। दोस्तों इन सब को रख देते हैं स्मार्ट साइड में और देखते हैं स्मार्टफोन को। तो दोस्तों स्मार्टफोन के रैपर को निकालते हैं। दोस्तों इसकी डिज़ाइन आपको काफ़ी अट्रैक्टिव देखने को मिलती है। ऊपर के साइड आपको डुअल रियर कैमरा और नीचे के साइड आपको नोकिया की ब्रांडिंग देखने को मिलती है। तो दोस्तों बढ़ते हैं इसके पोर्ट्स और बटन की तरफ। नीचे के साइड आपको इसमें स्पीकर देखने को मिलता है और दोस्तों इसके नीचे के साइड और देखें तो इसमें आपको यू एस बी पोर्ट देखने को मिलता है और माइक्रोफोन देखने को मिलता है। इसके राइट हैंड साइड में आपको पावर ऑन ऑफ बटन और volume up and down की देखने को मिलती है। इसके ऊपर के साइड आपको three point five M M का जैक देखने को मिलता है और इसके राइट हैंड साइड में दोस्तों आपको इसमें सिम कार्ड ट्रे देखने को मिलता है। तो दोस्तों स्मार्टफोन को कर लेते हैं बूट, तब तक हम इसको कवर लगा के देख लेते हैं। दोस्तों एक फ़ोन कवर में भी काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है और इसका जो कवर है वो एकदम फिट बैठता है। तो दोस्तों हमारा स्मार्टफोन हो गया है बूट। दोस्तों इसमें आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंच का एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिलता है। दोस्तों ये जो स्मार्टफोन है ये आप इसमें आपको कोई फालतू के एप्लीकेशन देखने को नहीं मिलते, ये आपको एकदम क्लीन देखने को मिलता है।
तो दोस्तों इसके कैमरे की कभी बात करते हैं तो रियल साइड में आपको डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। एट मेगापिक्सल का मेन कैमरा, टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर और दोस्तों फ्रंट में फोटोज और वीडियोज के लिए इसमें आपको फाइव मेगापिक्सल की सेल्फी दी गई। दोस्तों इस स्मार्टफोन में परफॉर्मेंस की कभी बात करते तो इसमें आपको Unisoc S C nine eight six three A का प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कि दोस्तों इसका कंपैरिजन कभी अपन मीडियाटेक जी थर्टी फाइव से करते तो मीडियाटेक जी थर्टी फाइव इससे थोड़ा बेटर निकल जाता है। दोस्तों इसमें ओ एस की कभी बात करते तो ये स्मार्टफोन आपको एंड्रॉइड इलेवन गो एडिशन पे देखने को मिलता है। इसमें बैटरी की कभी बात करते तो इसमें आपको फाइव थाउजेंड एम एच की बिग बैटरी देखने को मिलती है, साथ ही इसमें आपको टेन वाट का चार्जर मिलता है। दोस्तों इस स्मार्टफोन में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को नहीं मिलता है। दोस्तों इसमें प्राइस और वेरिएंट की अभी बात करते तो इसमें आपको दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, three G B plus thirty two G B का इसके प्राइस आपको एट थाउजेंड ट्रिपल नाइन देखने को मिलती है और जो दूसरा वेरिएंट है वो आपको three G B plus thirty two G B का इसके प्राइस आपको नाइन थाउजेंड ट्रिपल नाइन देखने को मिलती है। दोस्तों इसके प्राइस के हिसाब से इसके जो स्पेसिफिकेशन दिए गए वो काफ़ी कम है। इसके प्राइस के हिसाब से इसमें आपको थोड़ा प्रोसेसर अच्छा देना चाहिए था और रैम रोम थोड़ी बढ़ानी चाहिए। पर दोस्तों इस स्मार्टफोन की जो बिल्ड क्वालिटी है और वो डिज़ाइन है वो आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। ये प्राइस रेंज के अंदर आपको मार्केट में बहुत सारे स्मार्टफोन देखने को मिलते हैं। दोस्तों आपको इस स्मार्टफोन के बारे में क्या लगता है आप कमेंट्स करके जरूर बताइए। और दोस्तों वीडियो को भी अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो दोस्तों, क्योंकि हम ऐसे ही नए नए वीडियो लाते रहते। तो दोस्तों मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।